Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज की वीडियो बहुत ही खास होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में जानेंगे सफिक्स के द्वारा किसी भी medicine के use, यानी medicine के नाम देखकर पता कर सकते हैं कि कौन सी बीमारी में वो medicine काम आएगा। तो इस वीडियो में अंत तक बने रहिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं हमेशा इस तरह का वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। फ्रेंड्स, सबसे पहले जान लेते हैं कि प्रीफिक्स और सफिक्स क्या होता है। देखिए, प्रीफिक्स का मतलब होता है कि जो किसी वर्ड के आगे लग जाता है तो उसको बोलते हैं प्रीफिक्स। अगर किसी शब्द के आगे कोई वर्ड जुड़ जाता है तो उसको बोलेंगे प्रीफिक्स। अगर कोई वर्ड जो है शब्द के वर्ड के पीछे जुड़ जाता है तो उसको बोलते हैं हम सफिक्स। और इस वीडियो में हम सफिक्स के द्वारा ही medicine की जानकारी लेंगे कि सफिक्स के द्वारा जान लेंगे कि कौन सी दवा जो है किस बीमारी में काम आता है। तो फ्रेंड्स, पहली जो सफिक्स है वो है टीडिन और ये एच टू ब्लॉकर्स होता है। सिर्फ टीडिन जिस भी medicine के लास्ट में जो है सफिक्स जुटा हो टीडिन, तो समझेंगे वो एच टू ब्लॉकर्स है। और ये जो है पेट दर्द, गैस और खट्टी डकारे आ रहा हो, पेट में जलन हो रहा हो, तो उस कंडीशन में इस टेबलेट का use किया जा सकता है। जैसे मैं देखिए सीमेटिडिन, यहाँ पे देख सकते हैं टिडिन जो है सफिक्स है। यहाँ पे Ranitidine टिडिन है, फेमोटिडिन है, रॉक्सीटिडिन, लाफोटिडिन, यहाँ पे देख सकते हैं सब में लास्ट में क्या है, टिडिन है। तो इससे पता चलता है कि ये जो medicine है एच टू ब्लॉकर्स का है, तो इस medicine का जो use किया जाता है वो पेट दर्द, गैस में use किया जाता है। और दूसरी जो सफिक्स है वो है प्राजोल। ये पीपीआई ग्रुप की दवा है, प्रोटोन पंप इनहिबिटर की ग्रुप की दवा है, जो प्रोटोन पंप को दबा देती है, जिससे एक्स्ट्रा एसिड का सेक्रेशन नहीं हो पाता है और एक्स्ट्रा एसिड सेक्रेशन नहीं हो पाता है, जिसके कारण जो है पेटों में जो है, आंतों में है जो है अल्सर नहीं बन पाते हैं और पेट में खटी, पेट में जो है जलन या पेट में दर्द नहीं बन पाते हैं या खट्टी डकार या सीने में जलन नहीं हो पाता है। तो अगर किसी को पेट में जलन हो या जो है अल्सर हुआ हो, पेट में पेप्टिक अल्सर हुआ हो या पेट में जलन, सीने में जलन आ रहा हो या कभी-कभी जो है खट्टी डकारे आ रहा हो या कभी-कभी भोजन जो है फूड पाइप में चले आता हो, तो उस कंडीशन में जो है ये medicine का use किया जाता है। जैसे देखिए यहाँ पे ओमीप्राजोल में सफिक्स क्या है, प्राजोल है। लैंसोप्राजोल में जो है सफिक्स जो है प्राजोल है। Pantoprazole में भी सफिक्स प्राजोल है। इसोमीप्राजोल में भी सफिक्स प्राजोल है। Rabeprazole में देख सकते हैं प्राजोल और डेक्स्ट्रा डेक्स्ट्रा बी डेक्स्ट्रा बी प्राजोल यहाँ पे देख सकते हैं प्राजोल है। तो सभी में क्या है, सफिक्स क्या है, प्राजोल है। और ये प्राजोल जिस भी medicine में लिखा रहे तो समझ जाएंगे वो पीपीआई ग्रुप की दवा है, प्रोटोन पंप इनहिबिटर ग्रुप की दवा है। और ये जो है पेट में जलन हो रहा हो, खट्टी डकारे हो या पेप्टिक अल्सर हुआ हो, पेट में दर्द हो, तो उस कंडीशन में जो है इस सभी टेबलेट का कैप्सूल का use किया जाता है। और ये injection फॉर्म में भी आता है, कैप्सूल और टेबलेट फॉर्म में भी आता है। और अगली जो सफिक्स है वो है केन और ये लोकल एनेस्थेटिक होता है, जो किसी बॉडी के पार्ट को या स्किन स्किन को क्या करता है, सुन करने का काम करता है।
जैसे यहाँ देखिए जाइलोकेन, लास्ट में क्या है, सफिक्स जुटा है, केन जुटा है। यहाँ देख सकते हैं लिग्नोकेन, इसमें भी केन जुटा है, बेंजोकेन, बुपीवा केन, यहाँ पे देख सकते हैं सभी में क्या है, लास्ट में केन है, यानी सफिक्स यहाँ पे केन है। तो समझेंगे जो medicine आती है वो लोकल एनेस्थेटिक ग्रुप की दवा है, जो किसी बॉडी के पार्ट को जो है सुन करने का काम किया जाता है, या कभी कहीं टाँके लगाना हो, ऑपरेशन या चीरा घाव या घाव को चीरा लगाते समय या बॉडी के किसी कहीं कट गया हो तो उसको टाँके लगाने के लिए भी उसको सुन करने के लिए काम किया जा सकता है, जाता है। और इसका देख सकते हैं यहाँ पे जो है injection फॉर्म में भी आता है और ये जेल फॉर्म में भी आता है। और अगली जो सफिक्स है वो है एजोल। ये एंटी फंगल ग्रुप की medicine होता है, जिसमें भी आपको अगर एजोल मिले समझिए वो एंटी फंगल ग्रुप की दवा है। लेकिन एक एक्सेप्शन में है, अपवाद में है जो है अल्बेंडाजोल, ये जो है आपको जो है इसमें काम नहीं आएगा, वो एंटी फंगल ग्रुप की दवा नहीं है। यहाँ पे देखिए जैसे क्लोट्रीमाजोल है, यहाँ पे देख सकते हैं अजोल लिखा है। हाँ, इकोनाजोल है, यहाँ पे देख सकते हैं अजोल लिखा है। Miconazole जो है या Ketoconazole, ओनिक ऑक्सीकोनाजोल है या आइसोकोनाजोल है, बूटाकोनाजोल है। आप देख सकते हैं अजोल अजोल सभी में जो है सफिक्स है, तो समझ जाएंगे वो एंटी फंगल है। और ये फंगल से इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए, फंगल से इन्फेक्शन हो, जो हो गया हो, खुजली हो गया हो, दिनाई हो गया हो, तो जो फंगल इन्फेक्शन हुआ उसको ठीक करने के लिए इस सभी जो है use किया जाता है। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं क्लोसिप है, आप देख सकते हैं इसमें भी क्लोट्रीमाजोल है, अजोल छुपा है। और यहाँ पे देख सकते हैं केटो क्रीम है, इसमें इसके अंदर Ketoconazole है, यहाँ पे देख सकते हैं अजोल है। तो ये सभी जो medicine आती है जिसमें अजोल लिखा हो, सफिक्स अजोल हो, तो समझेंगे वो एंटी फंगल ग्रुप की दवा है और ये फंगल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए किया जाता है। और अगली जो सफिक्स है वो भी अजोल ही है, लेकिन वो जो है वो क्रीम फॉर्म में था, जेल फॉर्म में था, लेकिन यहाँ पे जो है यहाँ पे जो है टेबलेट फॉर्म के बारे में बात करेंगे तो अजोल लिखा रहा है तो वो भी फंगल एंटी फंगल ग्रुप की ही दवा है। जैसे देख सकते हैं फ्लूकोनाजोल देख सकते हैं अजोल है, इट्राकोनाजोल यहाँ पे अजोल है, टेराकोनाजोल यहाँ पे देख सकते हैं अजोल है, वोरिकोनाजोल है और पोसा कोना कोनाजोल है। यहाँ आप देख सकते हैं अजोल, सभी में सफिक्स क्या है, अजोल है। तो समझेंगे जो भी अजोल लास्ट में आया है वो जो है एंटी फंगल ग्रुप की दवा है, एंटी फंगल ग्रुप की medicine है और ये फंगल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए किया जा सकता है, जाता है। जैसे देख सकते हैं यहाँ कैंडी फोर्स है, इसके अंदर इट्राकोनाजोल है, यहाँ फ्लूका डेढ़ सौ है, देख सकते हैं यहाँ पे कोनाजोल है। तो इस नाम से ही आप पता कर सकते हैं कि वो जो medicine है वो किस बीमारी में काम आता है। और अगली जो सफिक्स है वो है सिलीन, और ये पेंसिलिन ग्रुप की दवा है और ये एक एंटीबायोटिक है। आप यहाँ देख सकते हैं जैसे एम्पीसिलिन, इसमें सिलिन सफिक्स है। यहाँ देख सकते हैं क्लोक्सासिलिन सिलिन सफिक्स है, एमोक्सिसिलिन सिलिन सफिक्स है, कार्बेनिसिलिन, पिपरासिलिन, यहाँ पे देख सकते हैं। तो सभी में क्या है, सफिक्स सिलिन है, तो समझेंगे वो पेनिसिलिन ग्रुप की दवा है, एक एंटीबायोटिक medicine है। और यहाँ देख सकते हैं एग्जाम्पल में नोवामोक्स, यहाँ देख सकते हैं एमोक्सिसिलिन में सिलिन है। यहाँ देख सकते हैं मेगापेन injection, इसमें भी जो है एम्पीसिलिन और क्लोक्सासिलिन है। तो जिसमें भी लास्ट में सफिक्स है जो है जुटा है सिलिन, वो समझिए पिपरासिलिन ग्रुप की दवा medicine है, एंटीबायोटिक है। और ये जो है आपको यूटीआई यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो गया हो, घाव फोड़े फुंसी हो गया हो, आरटीआई हो गया हो, आ, या अगर आपको खांसी हो गया हो, या कहीं टाके लगा हो, ऑपरेशन सर्जरी ऑपरेशन के बाद जो घाव हुआ उसको सुखाने के लिए भी इस जो है medicine का use किया जाता है। यानी ये एंटीबायोटिक है और इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए, बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए इसका use किया जाता है। और अगली जो सफिक्स है वो है सोन, और जिसके भी लास्ट में यानी सोन जुटा हो समझिए स्टेरॉयड ग्रुप की medicine है। और इस स्टेरॉयड का use जो होता है वो स्किन में जो इन्फ्लामेशन हुआ हो उसको ठीक करने के लिए इसका use किया जाता है। या कहीं रिएक्शन हो गया हो, आ, किसी प्रकार की एलर्जी हो गया हो, चाहे वो medicine से एलर्जी हो या फूड से एलर्जी हो या मौसम के कारण सीजनल एलर्जी हो, तो उस कंडीशन में ये सभी medicine का use किया जा सकता है जिसमें आपको लास्ट में सोन जुटा हो। और ये स्टेरॉयड है, स्किन में आ, सूजन हो गया हो या रेसेज आ गया हो स्किन पे, तो उस कंडीशन में भी इस सभी medicine का use किया जाता है। और बॉडी में ईचिंग हो रहा हो, खुजली हो रहा हो, तो उस कंडीशन में जो है इसका use किया जा सक जाता है। यहाँ तक कि अर्थराइटिस में भी इस सभी medicine का use किया जाता है जिसमें सोन जुटा है। जैसे मैं देखिए यहाँ पे Dexamethasone, इसके लास्ट में सफिक्स क्या जुटा है, सोन जुटा है। बीटामेथासोन, इसमें भी सोन सफिक्स है। हाइड्रोकॉर्टिसोन या क्लोबिटासोन, यहाँ देख सकते हैं सभी में क्या है, सोन जुटा है। तो जिसमें भी आपका सफिक्स सोन है समझेंगे स्टेरॉयड है, और इसका जो use है वो एलर्जी के लिए, एलर्जिक रिएक्शन के लिए किया जाता है। जैसे डेक्सोना Tablet में देख सकते हैं, हाइड्रोकॉर्ट injection में देख सकते हैं। और अगली जो सफिक्स है वो है ओलोन, ये स्टेरॉयड है और जिस भी medicine में आपको ओलोन दिखे समझिए वो स्टेरॉयड medicine है। और वो जो है एलर्जिक रिएक्शन में इसका use किया जाता है। स्किन पे सूजन आ गया हो, रेसेज आ गया हो, इचिंग हो रहा हो, या medicine से एलर्जी हो गया हो, खांसी सर्दी जुकाम हो गया हो या अर्थराइटिस हो, तो उस कंडीशन में जो है इसका use किया जाता है। देख सकते हैं ओमनी कार्टिल में, ओमना कार्टिल में देख सकते हैं ये जो है ओलोन है। यहाँ देख सकते हैं केनाकोर्ट injection फॉर्म में है, तो ये प्रेडनिसोलोन ओलोन आ रहा है। देखिए यहाँ सफिक्स है। ट्राई एमसिनोलोन जो है इसमें ओलोन आ रहा है। फ्लू फ्लुओ सिनोलोन यहाँ पे ओलोन आ रहा है। तो जिसमें भी ओलोन आए समझिए, जिस भी medicine में सफिक्स ओलोन आए समझिए जो है स्टेरॉयड medicine है। तो फ्रेंड्स ये था कुछ medicine की जानकारी जिसमें हमने जाना सफिक्स के द्वारा कौन सी medicine जो है किस बीमारी में काम आता है। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। इसका अगला पार्ट चाहिए तो कमेंट में ज़रूर बताइए और प्यारा सा कमेंट ज़रूर दीजिए। वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि और किसी के भी काम आए, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि मैं हमेशा इस तरह का वीडियो अपलोड करता रहता हूँ।